Hey guys welcome back to the channel and you are listening to Amun Ravadan Pahadi Brothers live stream So सबसे पहले नमस्ते भारत और आज हम आपको बताने वाले हैं Day 5 इंडिया का full result तो आपको बता दे Pahadi Brothers live channel ने जिम्मा उठा लिया है Commonwealth का schedule, result, हार एक match की live streaming करना तो आपको Commonwealth 2022 की पूरी जानकार इसी channel पर मिलेगी बने रहिए तो Day 5 का result शुरू करते हैं, कितने medal आए, कौन हारा, कौन जीता, सब बताया जाएगा वीडियो को end तक जरूर देखें और चैनल को subscribe करना ना भूले तो finally guys, शुरू करते हैं lawn ball से तो कल का दिन बहुत ही amazing रहा टीम इंडिया के लिए 17-10 से टीम इंडिया ने हराया South Africa को और पहली बार Women's 4 Finals में हम लोग जीतते हैं gold medal तो ये match टीम इंडिया के लिए एक historic win था अब बात करें second match New Zealand versus India Women Pairs round 1 हुआ जिसमें टीम इंडिया 18-9 से हार गया आगे बढ़ते हैं India versus New Zealand यहाँ पर टीम इंडिया 15 points से जीत गई है 15-11 का score रहा Women triples round 1 में अब बात करें मृदुल बोर्गोहेन versus Shannon Maxilroy यहाँ पर A21 का score रहा और Shannon Maxilroy जीत गई टीम इंडिया ये match हार जाता है आगे बढ़ते हैं India versus Fiji Men's 4 round 1 में टीम इंडिया ने कमाल कर दिया 14-11 से जीत गई England versus India हुआ Women triples round 2 टीम यहाँ पर England से हार गया काफी जादा अंकों से आगे बढ़ते हैं weight lifting की तरफ जिसमें टीम इंडिया ने Commonwealth में सबसे जादा medal हासल किये Vikas Thakur ने 346 kg उठा लिया है इतना जादा वजन हम लोग सोच भी नहीं सकते हैं उन्होंने ये weight उठा लिया 155 snatch man 191 kgs clean and jerk में 1 silver medal for men's 96 kg finals category अब बात करें Women's 76 kg final match पूनम यादव ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की बढ़ उनका last attempt 116 clean and jerk नहीं हो पाए इसलिए वो disqualify हो गई कोशिश थी 95 kg snatch में और 110 kg clean and jerk 6th position आई है team India की अब बात करें table tennis यहाँ पर team India ने शांदार जीत हासिल की 3-1 का score Singapore के खिलाब and men's team को मिलता है gold medal match तो finally ये था हमारा दूसरा gold medal lawn ball के बाद अब बात करें swimming की swimming में खुशागरा रावज जी उत्राखंट से 4th आए है 1547.77 microseconds ये qualified कर चुके हैं 1500 meter freestyle heat 2 में अब बात करें अफदित page 4th आए और ये भी qualify कर चुके है 1500 meter freestyle में अब बात करें अदवाईद page की timing की 15 minute 39 second .25 microsecond यहाँ पर इन्होंने खुशागरा रावज से भी अच्छा timing लाकर qualify हो चुके हैं अब बात करें अपने श्रीहरीन अट्राज जो की 3rd आए हैं and qualify नहीं कर पाए men's 200 meter backstroke heat 2 में तो कोई बात नहीं इन्होंने अपने तरफ से बहुत ही अच्छा timing निकाल के दिया है अब बात करें athletics मुराली श्रीशंकर 8.05 qualify कर चुके हैं long jump के लिए अब बात करें मुहमद अनीज यहिया 7.68 meters long jump में ये भी qualify कर चुके है मनपरीत कौर 16.78 meter short put को fake कर pre qualifying round को qualify किया आगे बढ़ते हैं hockey की दुनिया की तरफ hockey India 1 and England 3 तो women's pool A का जो match हुआ England के खिलाफ team India ये match हार जाता है बहुत अच्छी कोशिश की पर team England जादा tough competition दे रहा था और जीत England की हुई अब बात करें most popular sports की squash Sunayana Kuruvilla ने जीत लिया है Faisa Zafir के खिलाफ India versus Pakistan one of the famous matches women's plate semi final 3-0 का score रहा बात करें सौरफ गोशाल 0-3 से Paul call New Zealand से हार गए men's single semi final squash में अब आपको बताते हैं Indian boxers के बारे में Rohitokas 5-0 Alfred Kote के खिलाफ Ghana versus India हुआ जहाँ पर team India ने जीत हासिल की 63.5 से लेकर 67 kg weight category में खेला round of 16 team India जीत चुका है बात करते हैं one of the biggest match badminton जिस से सब को उमीद थी goal लाने की वहाँ पर team India ने काफी कोशिश की पहला match हम लोग हारे सत्विक सराज और चिराकशे टी जी second match PV सिंदू जीती third match के दामिश्रिकांद हार गए fourth match था बहुत ही जादा important Trisha Jolly और गायतरी गोपी चन्थ फुलेला उन्होंने अपना best दिया पर team India जीत नहीं पाया तो इसलिए team India को silver medal मिलता है and Malaysia जीता है gold medal तो बात करें athletics का last event जो रहा वो था women's discuss throw final जहां पर सीमा पुनिया और नवजीत कोऊर ने काफी अच्छे throw किये यहां पर सीमा पुनिया का score रहा 55.92 meters fifth position और हमारी नवजीत को और धिलो ने eighth position हासिल की 53.51 discuss throw करके अपनी eighth position बनाई तो guys आप लोग के हमारे schedule वीडियो और result वीडियो कैसी लगती है please comment section में जरूर बताएं team India को support करने के लिए पहाड़ी प्रदोस की live streaming को चुने and अगर आप हमसे कोई और question या सवाल जवाब करना चाहते हैं तो हमारी Instagram ID starting वीडियो के starting में ही दी गई है और description में भी है तो आप वहाँ पे हमें follow कर सकते हैं तो जै हिंद जै भारत bye bye मेरे दोस्तों Commonwealth के साथ बने रहें